यारो कैसे ये गेम औरिजनल गेम का कॉपी होने के बावजूद भी उससे भी जादा फेमस है लाइक ऐसे टेमपलरं 1999 के पेपसी के एक गेम से कॉपी करके बनाया गया था कैसे पब जी की एक कॉपी इतना जादा फेमस होने लगी थी कि उसे जबरजस्ती प्लेय स्टोर से हटा दिया गया जी टीए का कॉपी होने के बाद भी सभी इस गेम के इतनी तारीफ क्यों कर रहे हैं और कैसे पालवर्ड 2022 के पोकेमोन गेम से कॉपीड है तो चलो जल्दी से इस वीडियो का स्टार्ट करते हैं नमबर वन पोकेमोन तो यह तो आपको साथ पता ही होगा कि पोकेमोन स्टार्ट ही एज गेम कंपनी की तरह हुआ था भाई वो तो उनकी गेम अच्छी चली जिसके वज़े से वह आगे चलकर उन्होंने उसका एन्मे बनाया और भाई अब तक पोकेमोन के इस्टिमेटेड मार्केट में 137 गेम्स हैं बट उनमें भी एक बहुत ही पॉपलर गेम है पोकेमोन लेजंड्स आर्सीयस करके दरसली यह क्रियेचर कैचिंग आर्पीजी गेम है जिसमें जंगलों में जाकर हमें पोकेमोन को पकड़ना ट्र एक नाच जयई है जैसे कि आप पिकाच ओ कहीं ये वर्जन देख लो और वाई सिर्फ यह नहीं इसमें तो और भी चैरेक्टर काफीं सिमलर दिखते हैं जिनको कि आप अब ही अपने स्क्रिन पर देख सकते हो तो हैरो आज तक आपने तो पिपसी कहीं बार पी होगी बढ़ कि आपको पता है कि 1999 में पिपसी ने अपनी मार्केटिंग के लिए PS1 पर एक गेम लाँच किया था जो कि वह अगर नहीं बनाई जाती तो आज तक हम सब्वे सरफर्स अंटेंपल रेंज जैसे गेम्स को कभी खेल ही नहीं पाते हैं येस गाइस क्योंकि 1999 में पिपसी ने जो गेम लाँच किया था उससे सारी रेंइंग गेम्स का बाब आई मीन फोरफादर बुला जाता है हेरो पेपसी मैन अपने जवाने का एक लौता ऐसा गेम था जिसमें एक सूपर हीरो पेपसी मैन लगाता दौड कर जम्प, डैस ये सब करते हुए कई पेपसी केंस कलेक्ट करता है इस गेम में टोटल तीन पार्ट के साथ पांच लेवल थे वैसे जब 2011 पार्ट के आसपास मार्केट में टेमपल रन एंसब बेस अफर्स को लांच किया गया था थब उसके पॉपलर होने के बाद बहुत सारे इंडलेस रनिंग गेम बनें और वाई कुछ तो इतने कॉपीड गेम्स बनें लिटरली उनकी गेमपले और ग्राफिक्स को देखकर आपकी हैसी ही निकल जाएगी जैसे कि प्ले स्टोर पर एक गेम है इंडलेस रन करके जो कि भाई टेमपल रन कहीं पूरा का पूरा कॉपीड है भाई इस गेम के ग्राफिक्स, करेक्टर्स, एबिलिटीज लगभगी सेम टो सेम है और तो और यहां तो इन्होंने फॉन्ट को भी नहीं छोड़ा उसे भी कॉपी कर डाला नमबर त्री गेटिंग ओवर इट भाई पता नहीं इस गेम ने कितने ही कंप्योडर्स के वाट लगा डाली है नहीं नहीं अपने ग्राफिक्स नहीं बलकि अपने रेज मोड से यहारो लिटरली यह सबसे इरिटेटिंग गेम्स में से एक है और इसलिए कई लोगों को लगता है कि यह एकदम ओरिजनल गेम है जिसका आइड़ो का इसके क्रेटर नहीं ढूंडा होगा पर भाई ऐसा नहीं है एक्चुलि में गेटिंग ओवर इट एक गेम से इंस्पार्ड है या फिर आप कह सकते हो कि काफी है तक सेम है बस जिस गेम को इन्होंने चापा है वह गेम ज़्यादा पॉपलर नहीं हुआ था और उसका नाम लेना भी थोड़ा रिस्की है क्योंकि उसका नाम है सेक्सी हाइकिंग हाँ जैसा अजीब नाम है वैसा ही 2003 में अजीब सा ये गेम भी था और इसमें भी एक व्यक्ती हैमर की मदद से उपर तक पहुंचने की कोसिस करता है और जिस एक वज़ेसे बार बार गिरता भी है लेकिन फिर भी भाई कंसेप्ट इतना अच्छा होने के बाद भी ये बहुत ही ज़दा ग्लीची था और इसमें करेक्टर को कंट्रोल करना तो और भी हाट था देखो ये गेम उतनी भी टप नहीं थी जितनी गेटिंग ओवरीट है बट फिर भी भाई इसके बग्स अंग्लीच ने इसको पॉपलर बनने ही नहीं दिया नमबर फॉर पब जी तो हैर अचला अब उस गेम की भी बात कर लेता है जिसको मोदी जी ने पहले प्रमोट करके बाद में बैन कर दिया था ये पब जी बना है क्या फिर इसके पॉपलर होने के बाद इसके बहुत सारे क्लोंस अंड कॉपी मार्केट में आए और इनी में से एक था सर्वाइबल फायर बैटल ग्राउंड्स भाई इसमें पब जी के मैप गन्स करेक्टर से लेकर उनके फोन तक को भी कॉपी कर डाला गया है और इसका भी प् पब जी या बोलू पैब जी नाम का भी एक पब जी का सस्ता कॉपी को प्ले स्टोर पर डाला गया था जिसको की भाई सिर्फ एक ही इंडेन डेवलपर ने बनाया था और उसमें भी सारी चीज़े कॉपीट थी भट उसका नाम कॉपी होने के बाद भी बहुत ही ज़्याद हीट रही थी जिसके बाद कई सारे और भी गेम डेवलपिंग कंपनी ने जी टीए के जैसे गेम बनाने का ट्राइ किया और फोन के अंदर तो आपको भार भार के जी टीए का कॉपी मिल जाएंगे यहां तक ही एक इंडियन जी टीए कॉपी भी है गुरू भाई दे गैंस् जो कि भाई सेम टू सेम जी टीए का हैं कॉपी था और इसलिए साथ बहुत हीट भी साबित हुआ फिर आगे चलकर उन्होंने सेंट्रोस 2 भी बनाया था जो भी काफी ठीक ठाक ही चला लेकिन कहने कहीं डेवलपर्स को पता चल गया था कि कॉपी करके अब इतना भी आगे बढ़ सकते हैं इसलिए जब इन्होंने अपना थार्ट पार्ट को लांच किया तो इस गेम ने अपने आपको जीटीए से अलग करने की बहुत कोसिस कि और जैसे बज़े से फिर आगे चलकर काफी ही ज्यादा फेमस भी हो गई वैसे रोब्लोक्स में भी एक जीटीए का अब इंडिया में रोब्लोक्स तो माइनक्राफ्ट के जितना पॉपलर नहीं है बट बाहर के कंट्रेज में माइनक्राफ्ट जितना ही पॉपलर है एक्चली रोब्लोक्स को एक गेम नहीं है बलकि यह गेमिंग प्लैफोर्म है मतलब कि इस प्लैफोर्म पर जाकर आप अल आप की तरह यह बिल्कुल ही Roblox जैसे लगती है और जब आप इसके इंटरफेस को भी देखोगे तो यह काफी हैं तक Roblox जैसा ही दिखता है और अपडेट आने के पहले तो और भी जादा ही लगता था इसके डिफॉर्ट करेक्टर को भी अगर आप Roblox के डिफॉर्ट करेक इसके बहुत बड़े फैन है अब इल्कुल इसी कि तरह गेम है चलिर इंस्टिंग्स यहार यह गेम सिम टों सिम वही है यहां दा कि दोनों के जो ब्रुटैलिटी और फिनिशन्स हैं वह भी करेक्टर्स के सेम्टों सेम हैं और तो और इसमें भी कुछ करेक्टर काफी ज़ पीसी में आने के लिए और भी दो साल लगेंगे फ्रेंड भाई तू मल्टिप्लेयर गेम क्यों नहीं खिलता है में थिंकिंग अबाउट माई लग इन मल्टिप्लेयर गेम समवन क्या तुम्हें त्यारना आता है मी ओ येस आल्सो मी पूल रेफाई कपिल पाजी स्क्रिप्ट पकड़े गई हर वाई पीछे तो ये आंटी बस इंतजार करे थे कि कब बस मुझे उठना और तारी बोजाना अगर आप होते तो क्या करते हैं क्या हो भाई इस बच्चे ने देखिए क्या बनाया है क्या है ये बेटा जरा वो पेल काट के दिखाओ दिन में सूरज रात में तारे होते हैं और वाट दफेक्ट की वीडियो को लाइक करने वाले बड़े प्यारे होते हैं तो यारो समझ गया न तो यारो बस आज किस वीडियो की लिए नहीं था अगर आपको इस वीडियो का पिछला पाट को देखना है तो आपके लिए ये वाली वीडियो और एकर इस आपने देख लिया है थो भाई फिर आपके लिए ये वाली Funtherasting वीडियो इस वीडियो को पूरा यहां तक इंड तक देखने के लिए देल से थांक्स पर वाचिंग इस एंटार वीडियो